अभी हम आए हुए हैं घर से बाहर और कहाँ आई हूँ ये मैं आपको बताऊँगी थोड़ी देर से। उसके लिए आपको मेरा जो आज का व्लॉग है फुल वॉच करना होगा, बिल्कुल भी स्किप मत करना। सो मैं बताऊँगी कौन कौन आया है, बताऊँगी क्या मैं आपको दिखाने भी वाली हूँ हमारे साथ कौन कौन आया है। सो व्लॉग पसंद आए तो लाइक छापना, लाइक ज़रूर छापना। आप लोग लाइक छापने में बहुत कंजूसी करते हो और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। ओके, सो व्लॉग को स्टार्ट करने से पहले आप सभी का वेलकम है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं हूँ YouTuber Sadhana Soni, happy with simple life. So आप लोग देख रहे हो मैं बिल्कुल रेडी हूँ। मैं क्या सभी लोग रेडी हैं और जहाँ मैं जा रही हूँ वहाँ मेरी जाने की बहुत ख्वाहिश थी, काफ़ी टाइम से ख्वाहिश थी जो आज पूरी हो रही है। तो बस अभी मैं आपको मिलवाने वाली हूँ कौन कौन हमारे साथ में है। तो उससे पहले आप देख लीजिए अभी मैं बिल्कुल रेडी हूँ और मेरा गेटअप, मेरा आउटफिट सब मैं आपको शो करा रही हूँ। सो यहाँ पे मैंने पहन रखी है साड़ी। तो कभी-कभी इच्छा होती है साड़ी पहनने की, ऑल टाइम तो नहीं होती बट कभी-कभी होती है। तो मैंने वही पहन रखी है साड़ी रेड कलर की, सिंपली एक चोटी कर रखी है और बस, और कुछ नहीं, बाकी नॉर्मली जैसा हमेशा ही रेडी रहते हैं उस टाइप से। और अभी साथ में मेरे सिस्टर है, उससे मैं मिलाऊंगी और दिखाती हूँ उनका भी आउटफिट, ठीक है। तो चलो अपनी सिस्टर से भी आप लोगों को मिलाती हूँ। बट जहाँ मैं आज जा रही हूँ, सच में मुझे बहुत इच्छा थी वहाँ जाने की। मतलब एक होती है ना मन में ख्वाहिश होती है, आपके भी मन में होगी कि हम वहाँ जाना चाहते हैं, कभी मौका मिला लाइफ रही तो हम ज़रूर जाएंगे, ऐसे होता है ना। तो मुझे यहाँ जहाँ मैं जा रही हूँ बहुत इच्छा थी जाने की। तो बस निकल रहे हैं अभी थोड़ी देर से। ये छोटी सिस्टर है, आप लोग से हेलो बोल रही हैं और बस ये भी रेडी हैं। और देखिए इशारा करके बता रही हूँ हम कहाँ जा रहे हैं। तो थोड़ा बहुत आपको टाइटल से भी हिंट मिला होगा हम कहाँ जा रहे हैं। सो इन्होंने येलो कलर की ड्रेस पहन रखी है, बहुत प्यारी है, सरारा है ये येलो कलर का। मैंने साड़ी पहन रखी है, इन्होंने सरारा पहन रखा है, दोनों रेडी हैं और भी सभी लोग रेडी हैं घर के। तो चलो इस रूम से बाहर चलते हैं और आप लोग को मिलवाते हैं आगे, सभी से एक एक करके मिलवाएंगे। तो पहले इस रूम से निकलते हैं बाहर की तरफ। तो यहाँ पे मैं आपको मिलवाऊंगी अपने पति देव जी से, जो कि बहुत टाइम के बाद मेरे व्लॉग में आए हैं। एक्चुअली इनको बिल्कुल छुट्टी नहीं होती है, ऑफिस ऑफिस ऑफिस, बस ये ऑफिस ऑफिस चल रहा है अभी, बिल्कुल छुट्टी नहीं है। तो मैंने बोला है इनसे आज एक दिन के लिए छुट्टी ले लीजिए। सो उन्होंने आज एक दिन का लीव लिया हुआ है। हेलो बोल रहे हैं आप लोगों से। और हमारी ड्रेस देखिए आप, मैचिंग की है। सो शायद इसीलिए हम लोग दोनों लोग साथ हंसे कि हमारी ड्रेस है बिल्कुल मैचिंग की है और हमने जानबूझ के पहन रखी है मैचिंग। अच्छी लगती ना कपल ड्रेस, मुझे बहुत अच्छी लगती है।
तो यहाँ पे पतिदेव जी आप लोग से हाय हेलो बोल रहे थे, बस और बता रहे थे हम कहाँ जा रहे हैं। सो यहाँ पे ये भाई हैं, ये भी बिल्कुल रेडी हैं। तो देख सकते हैं आप लोग, मेरे छोटे भाई हैं, बिल्कुल रेडी। हाय हेलो आप आप लोगों से बोल चुके हैं, आप लोग भी बोल दीजिएगा। तो अभी हम मिलवाएँगे आप लोगों को, अब मिलवाएँगे मम्मी से, क्योंकि हमारी मम्मा है जो बिल्कुल रेडी हैं, वो भी मेरे ख्याल से बाहर ही हैं। तो चलो चलते हैं बाहर की तरफ और वहाँ मैं मिलवाती हूँ आप लोग से अपनी मम्मा को। तो ये देखिए, साड़ी में मैं, मुझे लग रहा था मैं थोड़ी सी स्लिम ट्रिम लग रही हूँ, बट ऐसा कुछ नहीं है। तो चलो अभी बाहर की तरफ चलते हैं, बहुत बातें कर ली आप लोगों से, अच्छा लगता है आप लोगों से। कैमरा उठाओ तो बस ऐसा होता है, मेरी जो वार्तालाप है वो चलती रहे आप लोग से ऐसे ही। तो चलो यहाँ पे ये देखो मेरी मम्मा है और बहुत धूप हो रही थी, इतनी धूप हो रही थी जो कि मैं अभी देख रही हूँ तो बिल्कुल धूप नहीं लग रही, बट धूप बहुत तेज़ थी। और आजकल वैसे भी मुझे क्या लगता है गर्मी बहुत पड़ने वाली है, क्योंकि अभी मार्च का महीना और धूप बहुत तेज़ हो रही है, है ना। सो यहाँ पे मम्मा है, हेलो बोल रही थी, मैं बोल रही मम्मी कहाँ जा रहे बताओ, कहाँ जा रहे, तो मम्मी कह रही मैं नहीं बताऊँगी, आप ही बता दो। सो बस क्या निकलने से पहले थोड़ा सा फ़ोटो सेशन हो जाता है ना तो सही रहता है, फ्री हो जाते हैं, है ना। या तो फिर जो भी हमारा प्रोग्राम है उस, उसके बाद आप फ़ोटो सेशन करो, या फिर प्रोग्राम स्टार्ट होने से पहले फ़ोटो सेशन कर लो, है ना, तो फ्री हो जाती है। यहाँ ये देखिए हमारे प्यारे से स्वीट से हमारे जवाई साहब, तो ये देखिए यहाँ पे हमारी सिस्टर और जवाई साहब के भी कपल ड्रेस है, मैचिंग मैचिंग येलो येलो, है ना। तो जवाई भी हमारे साथ ही हैं, सभी लोग, पूरी फैमिली अभी हमारे साथ। तो बस हम जा रहे हैं और अभी मैं आपको बताती हूँ हम कहाँ जा रहे हैं। तो चलिए अभी तो फ़िलहाल हम निकलते हैं घर से। और यहाँ पे हमने क्या है ना, एक कैब कर रखी है और एक हमारे जवाई साहब की कार है, तो बस उससे हम लोगों को हो जाएगा। अभी हम लोग जितने लोग हैं तो यहाँ पर दिखाती हूँ मैं आपको। सो हम निकल रहे हैं, लॉक वगैरह सब हमने कर लिया है। तो यहाँ पे ये हमारे जमाई साहब की कार है, तो इससे हम जाएंगे तो ये हमारे लिए अच्छा हो गया। और वो आप देख रहे हैं पीछे, सो वो हमने एक कैब कर ली है, तो हमारे पास दो गाड़ी है। तो बस अभी हम निकलते हैं और फिर मिलते हैं आपसे रास्ते पे, या फिर देखती हूँ अभी कहाँ मर्जी होती है कैमरा उठाती हूँ, है ना। तो एक में क्या है ना, एक गाड़ी में हम लोग सभी लोग बैठ गए थे, मतलब मैं, मेरे पति देव जी और जवाई साहब और मेरी मम्मी, ठीक है। बाकी एक गाड़ी में देखिए आप लोग यहाँ पे, तो यहाँ इस गाड़ी में सिर्फ बच्चे बैठे हैं, हमारे चारों बच्चे और भाई बैठे हैं, सिर्फ बच्चे और भाई बैठे और कोई नहीं है। तो चलो अभी गाड़ी में बैठते हैं फिर बात करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए हम लोग यहाँ पे बैठ चुके हैं। तो बस कैमरा उठाते ही तुरंत हेलो हाय शुरू हो जाता है हमारा, है ना, अच्छा लगता है जो कि। तो बस अभी अभी सफ़र हमारा शुरू हो गया है और मैं बताऊंगी आपसे आगे कि हम कहाँ जा रहे हैं। और बहुत अच्छा लगा था, बहुत ही अच्छा। तो सिस्टर ने तो मास्क लगा रखा है, मैंने साथ में ले लिया है मास्क। तो अभी तो अपने ही लोग हैं, जब बाहर निकलेंगे तो मास्क भी लगा लेंगे। तो सिस्टर ने तो लगा लिया पहले से ही, है ना। और अभी तो क्या है कि मास्क रख लो, ज़रूरत लगती तो पहन लो यहाँ पे। सो अभी हम लोग यहाँ पे क्या है ना, हम आज जा रहे हैं हारे के सहारा, हारे के सहारा बाबा खाटू श्याम हमारा, आपने सुना होगा। तो हम जा रहे हैं खाटू श्याम और हम आ चुके हैं, बट हमने अपनी गाड़ी भी जो थी वो भी पार्किंग में लगा दी है। और क्या है कि गाड़ी पार्किंग लगाने से लेकर जो मंदिर है उसका सफ़र बहुत दूर है, तो चलना तो इतना दूर पैदल चल के जाना पॉसिबल नहीं है। तो क्योंकि छोटे बच्चे हमारे साथ है ना, चार छोटे बच्चे हैं, उनको लेके चलना पॉसिबल नहीं है। सो हमने अपनी गाड़ी वहाँ पे पार्किंग में लगाई और उसके बाद वहाँ से हमने ई रिक्शा होता है ना वो किया, क्योंकि वही साधन ही है वहाँ पे, ई रिक्शा आराम से अवेलेबल है। सो लेके जाते हैं हमें मंदिर तक का। तो ई रिक्शा वगैरह कर लिया तो और अब हम यहाँ आ गए। यहाँ से हम जाएंगे पैदल। तो झंडे वगैरह खूब मिलते हैं, जिनको झंडे लेके जाना है होगी जिनकी मन्नत, तो वो अपने झंडे वगैरह लेके जाते हैं। सो यहाँ पे हम लोग आ गए हैं। इतना अच्छा लगा था गाइस, इतना अच्छा लगा खाटू श्याम में आके, बहुत अच्छा लगा। और हम तो मतलब दर्शन के लिए गए थे, ऐसी कोई हमारी मन्नत मनोकामना नहीं थी, बस एक होती ना अंदर से एक ख्वाहिश होती है, आप लोगों के मन में भी होगी, जैसे कि हाँ, कि हमको इस मंदिर में जाना है, उस मंदिर में जाना जाना है, इस तरह से होता है ना। तो बस वही हमारे लोगों की बहुत ख्वाहिश थी, तो हम खाटू श्याम बाबा जी के पास आ गए। तो बहुत अच्छा लगा हमें, बहुत ही अच्छा लगा। तो अभी आपको दिखाते हैं, भीड़ बहुत ज़्यादा थी। और अभी क्या है कि वहाँ पे मेला वगैरह चल रहा है, होली के टाइम मेला वगैरह चलता है, है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये मुझे बहुत अच्छा लगा था, बहुत अच्छे तरीके से मैनेज कर रखा है। ये इधर से घूम के आके फिर ऐसे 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 करके, तो बस यही है। इससे क्या होती है, भीड़ भाड़ होती है, अगर सीधा रास्ता होगा तो बहुत भीड़ हो जाएगी, इसीलिए टेढ़े मेढ़े टेढ़े मेढ़े रास्ते कर रखे हैं। अब मैं तो टेढ़े मेढ़े बोल रही हूँ, अब आप देख सकते हो यहाँ जैसे आपको दिख रहा है, सो आप समझ सकते हो कैसे हैं रास्ते। इससे क्या होता है ना कि भीड़ इकट्ठी नहीं हो पाती है, तो जो भी है आराम से one by one one by one इस तरह से चलते हैं। तो अभी हम बिल्कुल नज़दीक आ चुके हैं, बस अब हमको सीधे दर्शन करने हैं। और भीड़ बहुत बहुत ज़्यादा भीड़ थी, तो पॉसिबल नहीं था कि मैं मंदिर में तो कैमरा बिल्कुल भी ओपन करा ही नहीं मैंने, क्योंकि बहुत भीड़ थी गाइस। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए आप, बस फटाक से आप जल्दी से आप दर्शन करो और जल्दी से आप वहाँ से हटो, ये वाला मतलब सीन था। वो देखिए अभी आपको दिखाऊँ मैं, वो देखिए कितनी भीड़ है और इसी भीड़ में हम लोग भी हैं। वो आप देख रहे हो ना अंदर सामने, हमको वहाँ जाना है और पूरी रास्ते मतलब भीड़ ही देखिए आप, मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ, ये देखिए। और हमारे साथ में छोटे छोटे बच्चे भी हैं। खैर बच्चे हमारे सेफ़ हैं, बिल्कुल सेफ़ हैं, उनको हम लोगों ने अच्छे से प्रोटेक्ट कर रखा हुआ है बच्चों को, है ना। तो बस यही है, देखिए आप कितनी भीड़ है। और दर्शन वगैरह लेकिन बहुत अच्छे से हुए। आ, बोलते हैं ना जब आप अगर कोई चीज़ अगर आपका मन साफ़ होता है है ना, तो आपको दर्शन भी बहुत अच्छे से मिल जाते हैं। लेकिन अगर वहीं आप किसी के लिए कुछ बुरा सोचते हो, मन में बुराई रखते हो, तो वहाँ जाना तो दूर, आपको दर्शन भी नहीं मिल पाते हैं, तो कुछ भी चीज़ पॉसिबल नहीं हो पाता है। सो वहाँ से दर्शन वगैरह करने के बाद बाकी मैंने कुछ शूट नहीं किया क्योंकि बिल्कुल अलाउड नहीं था वहाँ पे मोबाइल निकालना, कैमरा निकालना। तो काफ़ी रात हो चुकी थी, तो अभी हम लोगों को सबको लगी थी भूख, तो क्योंकि अभी हम जा रहे हैं वापस अपने घर की तरफ और पता ठंड भी लग रही थी और मैं स्वेटर वगैरह कुछ लेके नहीं आई थी। और क्योंकि सुबह का जो माहौल था बहुत धूप थी, मुझे लगा ही नहीं कि ठंड पड़ेगी, बट अभी क्या है कि सडन एकदम से ठंड लग रही थी, तो मैंने इस तरह से लगा मुझे। फिर अभी चलते हैं अंदर ही हम अपना डिनर करने के लिए, चलिए। और अभी हम यहाँ पे बैठ चुके हैं अपनी अपनी टेबल पे, तो मैंने कहा चलो दिखाते हूँ मैं आपको सभी लोग। तो मैंने बोला चलो ये देखिए आप, आ, भाई नहीं मेरे जवाई शूट कर रहे हैं शायद से, जवाई या सिस्टर शूट कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं। सो, बस अभी हमने अपना खाना ऑर्डर किया है और हमारा डिनर आएगा, उसके बाद हम अपना डिनर करेंगे। और अभी यहाँ से निकलेंगे, सिस्टर ने शूट किया है सारी चीज़ें और बस हमारा डिनर भी अभी आता होगा। और भूख बहुत तेज़ लग रही थी क्योंकि हम सुबह से निकले थे। और ये देखिए हमारा डिनर भी आ चुका है। डिनर करते हैं और उसके बाद यहाँ से निकलते हैं और मिलती हूँ आप लोग से थोड़ी देर के बाद। फटाफट से डिनर कर लें, ओके। चलो मिलती हूँ डिनर के बाद, ठीक। सो गाइज़ यहाँ पे अभी आप देख रहे हो डिनर वगैरह हो गया है और बस हम निकल रहे हैं यहाँ से घर की तरफ। तो आज का व्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ गाइज़ लाइक छापना, है ना, मैं कहती हूँ आप लोग से, लेकिन आप लोग की मर्ज़ी है, लाइक छापना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all guys, bye.